आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे mutual fund से रिलेटेड जिसमें लोगों ने आपको बताया होगा when to start mutual fund. Mutual fund में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए, like five years, ten years, fifteen years. Mutual fund में धीरे धीरे एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करते रहना चाहिए। मैंने भी अपने प्रीवियस वीडियोस में आपको ये सब सारी बातें बताई हैं। बट एसआईपी या mutual fund को कब बंद करना चाहिए और उसमें प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, that is when to book profit from mutual fund और एसआईपी, ये आपको शायद किसी ने नहीं या बहुत कम लोगों ने बताया होगा और इस पे किसी का फोकस भी नहीं रहता। बट आज हम इस वीडियो में उन सारे सिचुएशंस को डिस्कस करेंगे जिसमें हमें mutual fund या एसआईपी को बंद करके अपने प्रॉफिट्स को बुक करना चाहिए ताकि हम अपने रिटर्न को यहाँ से यहाँ तक पहुँचा सकें। Number one situation is meeting your financial goals. अगर आपने mutual fund में इन्वेस्टमेंट किसी गोल के बेसिस पे किया है, चाहे वो मीडियम टर्म गोल हो चाहे लॉन्ग टर्म गोल हो, जैसा कि अगर आप एक कार बाई करना चाहते हैं उसके लिए आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आप एक घर खरीदना चाहते हैं आप उसके लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आप चाइल्ड एजुकेशन के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आप चाइल्ड मैरिज के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो अगर आप किसी भी फाइनेंशियल गोल को अचीव करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं mutual fund में, तो अगर आपका गोल अचीव हो जाता है तो आपको अपने प्रॉफिट्स को बुक करना चाहिए, एसआईपी को बंद करके उसमें से पैसे विड्रॉ कर लेने चाहिए। इससे भी और एक स्टेप आप फर्दर जाके इससे भी एक बेटर डिसीजन ले सकते हैं कि जब आप गोल के 80 टू 90 परसेंट अचीव कर लेंगे तभी आपको अपना एसआईपी बंद करके बुक प्रॉफिट को बुक कर लेना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि आप mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं मतलब आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं और शेयर मार्केट बहुत ही वॉलेटाइल होती है और शेयर मार्केट आपको लॉन्ग टर्म में एक अच्छे रिटर्न प्रोवाइड करती है। बट जब आप अपने गोल के नज़दीक पहुंच जाते हैं और आपके गोल का एक या दो साल ही बचता है तो इट इज़ वेरी रिस्की कि आप इसमें पैसे लगा के रखें। इसे हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। मान लीजिए आपने एक टेन इयर्स का गोल लिया है कि आप एक अपना हाउस परचेज करना चाहते हैं और आप आपने एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट चालू कर दिया उसमें। मान लीजिए आठवें या नौवें साल में आपका अस्सी या नब्बे परसेंट का गोल अचीव हो गया है, तो आपको एसआईपी से पैसे निकाल के आपको कोई एक safer instrument like debt mutual fund या फिर एफडी या इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट जो थोड़े सेफर साइड में है, जो मार्केट से लिंक्ड नहीं है, उसमें इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए। उससे क्या होता है, क्योंकि लास्ट वन टू टू इयर्स में आपका मार्केट ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी गिर सकता है, तो आप अपने गोल के साथ रिस्क नहीं ले सकते। तो जब भी आप अपने गोल के नज़दीक पहुंच जाए तो आपको mutual fund या एसआईपी से पैसे निकाल के मोर सेफर इन्वेस्टमेंट में आपको उसे इन्वेस्ट करना चाहिए। भले ही आपको थोड़े कम रिटर्न मिले बट आपका गोल सिक्योर रहेगा। Second situation is fund not performing consistently.
मतलब आपने जिस फंड में पैसे लगाए हैं वो फंड अगर कंसिस्टेंटली परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, मतलब जब आपने पैसे लगाए थे तब तो आप पास्ट रिटर्न और परफॉर्मेंस के बेसिस में बोल रहे थे अच्छा फंड है, बट आपने जब पैसे लगाए और वो consistently means more than one और टू ईयर से वो परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो हमें उस फंड को रिव्यू करके दूसरे फंड में स्विच कर जाना चाहिए। बहुत सारे लोग यही गलती करते हैं, वो उन्हें लगता है कि चलो अभी फंड परफॉर्म नहीं किया, अब नेक्स्ट ईयर करेगा, अब नेक्स्ट ईयर करेगा। इससे क्या होता है कि at the end of the investment आपको एक ओवरऑल रिटर्न अच्छा नहीं मिल पाता है। तो आप कैसे जज करेंगे कि आपका फंड अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है या फिर उसका फ्यूचर अच्छा नहीं है? तो अगर आपका फंड कंसिस्टेंटली बेंचमार्क से कम रिटर्न प्रोवाइड कर रहा है, बेंचमार्क मीन्स मार्केट का ओवरऑल रिटर्न जिस फंड में आपने इन्वेस्ट किया, लाइक लार्ज कैप में किया हो या मिड कैप में किया हो या स्मॉल कैप में किया हो, हर का एक अपना बेंचमार्क होता है। तो अगर उसने बेंचमार्क से भी कम रिटर्न दिया है तो ये एक इंडिकेटर है कि वो फंड अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। Second is change in fund manager. Fund manager के चेंज होने से भी आपके फंड के परफॉर्मेंस में असर पड़ सकता है, क्योंकि डिफरेंट लोगों की डिफरेंट सोच होती है, डिफरेंट थॉट प्रोसेस है, उनकी स्ट्रेटजीज अलग होती है। तो ये भी एक कारण होता है जिसके वजह से आपके फंड के परफॉर्मेंस को इफेक्ट होता है। थर्ड इज़ कि फंड का साइज इतना बड़ा हो गया है कि फंड उसे मैनेज ही नहीं कर पा रही है, तो ये भी एक फैक्टर होता है। अगर आपने किसी सेक्टोरल फंड में इन्वेस्ट किया है तो हो सकता है कि जब आप उसमें इन्वेस्ट किए हो तब वो सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर रहा हो, लाइक इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर, लाइक अभी pharma sector due to Covid and other factors अभी फार्मा सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो मान लीजिए आपने अभी इन्वेस्ट किया, थोड़े दिन एक दो साल के बाद आप देख रहे हैं कि आपका फंड अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो अगर सेक्टोरल फंड में आप इन्वेस्ट करते हैं तो अगर आपको ये देखना है कि वो सेक्टर भी कैसा परफॉर्म कर रहा है, अगर वो सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो आप अपने फंड को कंटिन्यू कर सकते हैं, अगर वो सेक्टर अच्छा नहीं परफॉर्म कर रहा है तो आप दूसरे फंड में स्विच कर सकते हैं। Third situation is rebalancing of portfolio due to overlapping of stocks. मान लेते हैं कि आपने चार अलग-अलग फंड्स में इन्वेस्ट किया, like one is large cap, second is large and mid cap, third is mid cap, fourth is small cap. तो जब आपने इन्वेस्ट किया था तब तो उनमें कोई स्टॉक का ओवरलैपिंग नहीं था, but after some time regulations में कुछ चेंजेस हुए या फिर फंड की स्ट्रैटेजी चेंज हुई या फिर फंड के फंडामेंटल स्ट्रक्चर्स चेंज हो गए, जिसके वजह से फंड्स में ओवरलैपिंग ऑफ स्टॉक होने लगा। मान मतलब कि आपके इस फंड में भी मोर और लेस यही स्टॉक्स है और आपके दूसरे फंड में भी मोर और लेस सेम स्टॉक्स है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि आपका जो डाइवर्सिफिकेशन का जो गोल रहता है वो डिफीट हो जाता है। तो इस सिचुएशन में भी हमें अपने एसआईपी को बंद करके अपने प्रॉफिट्स को बुक करना चाहिए और डाइवर्सिफाइड या अलग mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहिए। Fourth situation is risk rebalancing.
मान लीजिए आपने जब इन्वेस्टमेंट किया था तब आपका एज कम था, फिर धीरे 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 आपका एज बढ़ने लगता है, तो आपने अपने फंड को भी उसी तरह से रीबैलेंस करना चाहिए। जैसा कि आप कम एज के हैं तो आप रिस्की फंड्स में ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे, फिर जैसे ही आपका एज बढ़ेगा तो आप रिस्की फंड से पैसे को निकाल के अपने प्रॉफिट को बुक करके मोर सेफर फंड्स में लाइक डेट फंड्स और लार्ज कैप फंड्स में आप इन्वेस्ट करना चाहिए आपको। सेकंड, अगर आपका फाइनेंशियल पोजीशन चेंज होता है, मान लीजिए जब आपने इन्वेस्ट किया तब आपका फाइनेंशियल पोजीशन बहुत अच्छा था तो आप बहुत रिस्की फंड्स में इन्वेस्ट करते थे, बट धीरे धीरे या तो आपका पोजीशन थोड़ा ख़राब हुआ तो आपको रिस्कियर फंड से निकाल के पैसों को सेफर फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। Third is change in the duration of financial goals. मान लीजिए आपने एक इन्वेस्टमेंट किया फंड में जिसमें आपका गोल था कि आप 10 साल के बाद आपको एक फंड चाहिए, but due to some situation और क्राइसिस वो आपका जो गोल है वो शिफ्ट हो गया और आपको वो पैसे अब एक या दो साल में चाहिए। तो अगर इस टाइप से आपका गोल का ड्यूरेशन चेंज होता है तो आपको अपने फंड्स रिस्कियर फंड से निकाल के सेफर फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आपको यहाँ अपने प्रॉफिट्स को बुक करके सेफर इन्वेस्टमेंट में स्विच करना चाहिए। Fifth is tax planning. अगर आपने इक्विटी mutual fund में इन्वेस्ट किया है for more than one year तो आपको जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है उस पर टैक्स लगता है एट the rate ten percent और एक फाइनेंशियल ईयर में एक लाख तक का कैपिटल गेन पे कोई टैक्स नहीं लगता है। तो आप मान लीजिए दस साल के लिए अगर कोई एक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आप at the end of tenth year अगर पैसा निकालेंगे एक साथ तो हो सकता है कि आपको टैक्स लगे, बट अगर आप उसको एक साथ निकालने के जगह पे ब्रेक करके अलग-अलग ईयर्स में पैसे निकालेंगे तो आप एक लाख तक के कैपिटल गेन पे आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो एक तरह से आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा रिटर्न मिला। और मान लीजिए कि आप अगर अपने गोल के करीब है तो आप उससे ब्रेक करके पैसे निकालिए और उस पैसे को आप किसी safer instrument like debt debt fund में डाल सकते हैं या उस टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स में डाल सकते हैं। और मान लीजिए आप अगर अपने गोल से दूर है तो आप अपने फंड से पैसे निकाल के कोई और अच्छे फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं फिर से। इससे आपको टैक्स का बेनिफिट भी हो गया, जिससे आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा रिटर्न भी मिल गया और आपका पैसा फिर से री इन्वेस्ट हो गया। तो इस तरह से आप ब्रेक करके अपने पैसे को विड्रॉ करके टैक्स का बेनिफिट उठा के ten percent extra return generate कर सकते हैं। Six situation is extreme market euphoria. ये एक ऐसा सिचुएशन होता है जहाँ पे हर जगह एक हाइप हो जाती है शेयर मार्केट की। आप जहाँ जाए जिससे बात करें लोग शेयर मार्केट की बात करते हैं, अरे हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। जो लोग शेयर मार्केट के बारे में कुछ भी नहीं जानते या जिन्होंने कभी इन्वेस्टमेंट नहीं किया वो भी लोग इन्वेस्टमेंट करना चालू कर देते हैं। इससे हमें ये पता चलता है कि अब मार्केट बहुत हाई पे है, मार्केट मैच्योर हो चुका है और ये कभी भी गिर सकता है। तो इस सिचुएशन में हमें अपने एसआईपी को बंद करके अपने प्रॉफिट्स को बुक कर लेना चाहिए। तो अगर हम इसे टेक्निकली समझें तो टेक्निकल टर्म में एक जनरल रूल है या एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर P ratio, price to earning ratio market का अगर मोर देन 24 है या price to book ratio, PB ratio market का मोर देन 4 है तो मार्केट बहुत हाई है और वो कभी भी गिर सकता है, हमें अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाना चाहिए मार्केट से। और ऐसा पास्ट ट्रेंड में भी देखा गया है। बट अगर हम 2018 से अभी तक की बात करें तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो या price to book ratio more than 25 या 4 से ऊपर ही चल रहा है। तो जिसने इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर किया होगा उन्होंने पी रेशियो 40 तक जाने का बेनिफिट नहीं लिया होगा। तो अब हमें क्या करना चाहिए? तो हमें पूरा पैसा कभी भी मार्केट या mutual fund से विड्रॉ नहीं करना चाहिए, हमें पार्शियली पैसा विड्रॉ करके पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, जिससे अगर मार्केट अप होता है तो वेल एंड गुड, अगर मार्केट डाउन होता है तो हम जो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग किए है उसे फिर री इन्वेस्ट करके अपने कॉस्ट को एवरेज आउट कर सकते हैं और इससे आपको टैक्स का भी बेनिफिट मिलता है और ओवरऑल रिटर्न आप एक अच्छा रिटर्न अर्न कर सकते हैं। सो, आप आपको समझ में आ गया होगा कि किन सिचुएशंस में आप अपने एसआईपी को स्टॉप कर सकते हैं और अपने प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं। सो एट द एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो do like, share and subscribe and don't forget to press the bell icon.